मीठा खाने का मन हो और सर्दियों में बाहर जाने का मन ना हो तो सीधे घर के उन सामान से मीठा बनाएं जो घर पर ही मौजूद हो। इसलिए आज हम बनाएंगे सूजी के gulab Jamun और ये खोए के gulab Jamun की तरह ही टेस्टी बनते हैं।
ये देखने में सुंदर और खाने में टेस्टी लगते हैं।
किसी को लगेगा नहीं कि आपने ये सूजी के बनाए हैं। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए बनाते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूं शबीना, मैं आपका shabina ji ka kitchen में welcome करती हूं। सबसे पहले मैंने आधा कप सूजी ली है। कढ़ाई में देसी घी आधा चम्मच डालेंगे और सूजी को भून लेंगे। लगभग 30 सेकंड भूनें और एक कप दूध ऐड करेंगे। सूजी फूल जाए बस इतना ही पकाएंगे। सूजी फूलने लगी है। अब गैस को करेंगे बंद और इसे ठंडा होने देंगे। तब तक हम चाशनी तैयार कर लेते हैं। एक बर्तन में हम एक कप चीनी ऐड कर देंगे, उतना ही पानी ऐड करेंगे। हम सूजी के gulab Jamun बना रहे हैं इसलिए चीनी में पानी उसके बराबर रखेंगे। खुशबू के लिए इलायची ऐड कर देंगे। एक चुटकी से भी कम फूड कलर ऐड करेंगे। फिर बस दो मिनट पकाएंगे चाशनी को। देखिए चाशनी रेडी हो गई है। अब इससे ज़्यादा नहीं पकाएंगे। सूजी का डो तैयार हो गया है। अगर आपको टाइट लगे तो आप उसमें दूध ऐड कर दें इस तरह से और एक सॉफ्ट डो तैयार कर लें। एक चम्मच से कम देसी घी ऐड करेंगे, इससे gulab Jamun सॉफ्ट बनेंगे। Gulab Jamun के अंदर एक किशमिश भर के कुछ इस तरह से सारे इसी तरह से तैयार कर लेंगे। अब कढ़ाई में रिफाइंड तेल डालेंगे। मीडियम गर्म होने पर हम gulab Jamun तेल में डाल देंगे। हम gulab Jamun को डालते ही हाथ नहीं लगाएंगे वरना ये बिखर जाएंगे। जब आपको लगे कि नीचे से अच्छे से सिक गए हैं तभी उलट-पलट करेंगे। देखिए ऐसे। अब इन्हें अच्छे से फ्राई कर लेंगे। देखिए इस तरह के जब हो जाए तब इन्हें निकाल लेंगे। चाशनी में हम gulab Jamun ऐसे नहीं डालेंगे। सर्दी का टाइम है, चाशनी भी ठंडी हो गई है। इसे हम पहले गर्म करेंगे तभी उसमें gulab Jamun ऐड करेंगे। तो ये बिल्कुल रेडी है। अब सर्व कर लेते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक खाओ पियो खुश रहो।